हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपका अपना channel quiz of the day with AJ में आपका स्वागत है। और आज के इस वीडियो में मैं लेकर के आया हूं टॉप 10 GK GS का पार्ट 2। और अगर आपसे बाई चांस पार्ट 1 मिस हो गया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं एक प्लेलिस्ट का लिंक डाल दिया हूं, जहां पे आपको टॉप 10 GK GS सीरीज का सारा वीडियो एक जगह मिल जाएगा। और जैसा कि आप लोग थंबनेल पे देख ही रहे हैं, इसमें आपको जबरदस्त एक्सप्लेनेशन भी मिलेगा जो एक बार आप लोग देख लेंगे तो आप कभी भूल नहीं पाएंगे। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं एक WhatsApp group का लिंक डाल दिया हूं, जहां पे आप ज्वाइन कर सकते हैं, आपको सारा अपडेट्स jobs के रिगार्डिंग मिलता रहेगा। ओके, तो बिना, बिना समय गवाते हुए चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। पहला क्वेश्चन है, the battle of Plassey was fought in, मतलब प्लासी का युद्ध जो है वो कब लड़ा गया। इसमें हिंदी मीडियम में हो या फिर आप इंग्लिश मीडियम में हो, ये मैटर नहीं करता, दोनों मीडियम वाले दोस्तों के लिए ये वीडियो काफी हेल्पफुल होने वाला है। तो आपको बताना है कि प्लासी का जो बैटल था वो कब लड़ा गया था। ऑप्शन ए सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में, ऑप्शन बी सत्रह सौ बिरासी ईस्वी में, और ऑप्शन सी सत्रह सौ अड़तालीस ईस्वी में, और ऑप्शन डी सत्रह सौ चौसठ ईस्वी में। तो इसका आंसर आपको बताना है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में। प्लासी की लड़ाई कब लड़ी गई थी? सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में। ओके, प्लासी की लड़ाई कब लड़ी गई थी? सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में। ओके, इस तरह से आप लोग क्वेश्चन को देखने के बाद एक बार उसको मन में बोलना है उसको, तभी आप नहीं भूल पाएंगे। ठीक है, और इसको पिक्चर के माध्यम से भी आप देख लीजिए, प्लासी की लड़ाई, ऐसा रंगारंग पिक्चर हम आपके लिए इसलिए लेकर के आते हैं जिससे कि आपको याद हो जाए। ठीक है, क्योंकि पिक्चर देखने के बाद दिमाग में वो छप जाता है। और आपको ये भी पूछा जा सकता है कि प्लासी की लड़ाई जो है किसके किसके बीच लड़ा गया, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो वो लड़ा गया था सिराजुद्दौला और रॉबर्ट क्लाइव के बीच। किसके किसके बीच लड़ा गया था? सिराजुद्दौला और रॉबर्ट क्लाइव के बीच। कब लड़ा गया था? तो सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, श्रीरंगपट्टनम की संधि टीपू सुल्तान और किसके बीच हुई थी? अब आपको बताना है श्रीरंगपट्टनम का जो संधि हुआ था किसके किसके बीच हुआ था। इसको इंग्लिश में है the treaty of Srirangapatnam was signed between Tipu Sultan and whom. Tipu Sultan और किसके बीच हुआ था? Option A Robert Clive, option B Cornwallis, option C Dalhousie, option D Warren Hastings. तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी कॉर्नवालिस। इसका राइट आंसर क्या है? कॉर्नवालिस। अब इसका ये एक्सप्लेनेशन देख लीजिए, सत्रह सौ बिरानवे ईस्वी में हुआ था। ये भी एक, एक अपने आप में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे पूछ देगा कि श्रीरंगपट्टनम की संधि कब हुई थी।
तो ये सत्रह सौ बिरानवे ईस्वी में हुआ था। इसके तीसरे एंग्लो मैसूर युद्ध को समाप्त कर दिया था, ठीक है। इस पर हस्ताक्षर करने वालों में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की ओर से लॉर्ड कार्नवालिस और मैसूर के शासक टीपू सुल्तान शामिल थे। लॉर्ड कार्नवालिस और टीपू सुल्तान, ठीक है, जो कि मैसूर के थे। ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, महान विक्टोरिया मरुस्थल कहाँ स्थित है? Where is the Great Victoria Desert located? Great Victoria Desert कहाँ पे है? Option A Canada, option B Paschim Bengal, option C Australia, option D उत्तरी अमेरिका। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी ऑस्ट्रेलिया। और ये देख लीजिए, ये ऑस्ट्रेलिया के मैप पे आप देख सकते हैं कि ऑस्ट्रेलिया में, वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में जो है ग्रेट विक्टोरिया डेजर्ट है, ठीक है। उसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा उष्णकटिबंधीय घास का मैदान है? उष्णकटिबंधीय मतलब ट्रॉपिकल ग्रासलैंड। तो ट्रॉपिकल ग्रासलैंड कौन सा है? Option A taiga, option B savanna, option C pampas, option D घास के, घास के मैदान। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी सवाना। और ये देख लीजिए, आप पिक्चर में देख सकते हैं the tropical grassland the savanna. ये, ये जो ग्रासलैंड आप देख रहे हैं ये सवाना है, उष्णकटिबंधीय घास के मैदान है, ठीक है। और पिक्चर के माध्यम से मैक्सिमम प्रयास करता हूं लाने का, क्योंकि वो याद होता है लंबे समय तक, ठीक है। वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करना है, दस मिनट के अंदर सो प्रयास करना है कि हमको दस क्वेश्चन हो जाए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, the members of Rajya Sabha are elected by, मतलब राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव किसके द्वारा किया जाता है? ऑप्शन ए पीपुल के द्वारा, मतलब जनता के द्वारा, या लोकसभा में, लोकसभा के द्वारा, या elected member of the legislative assembly, मतलब विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों के द्वारा, या elective members of the legislative council, मतलब विधान परिषद के निर्वाचित सदस्यों के द्वारा। तो इसका जो राइट आंसर है वो है option C, elected members of legislative assembly, विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों के द्वारा। ओके, उसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन पे जाने से पहले एक बार इसको आप लोग देख लीजिए कि राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव राज्यों और संघ के विधान परिषद, विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्यों के द्वारा अनुपातिक प्रतिनिधि प्रणाली के अनुसार एकल संक्रमणीय मत के माध्यम से किया जाता है। कुछ कुछ वर्ड हिंदी में थोड़ा डिफिकल्ट आ जाता है, तो इसको आप एक बार इंग्लिश में पढ़ लीजिएगा, ज़्यादा क्लियर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। The members of Lok Sabha hold office for a term of, मतलब लोकसभा के सदस्य का जो पोस्टिंग होता है वो कितने समय के लिए होता है? ऑप्शन ए चार साल, ऑप्शन बी पांच साल, ऑप्शन सी छह साल और ऑप्शन डी तीन साल। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन, इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन, सॉरी, ऑप्शन बी पांच साल। कितना होता है? फाइव ईयर। ओके, तो फाइव ईयर इसका राइट आंसर है। उसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है atomic theory of matter was given by, पदार्थ का परमाणु सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था? एवोगाड्रो के द्वारा, डाल्टन के द्वारा, न्यूटन के द्वारा, पास्कल के द्वारा। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी डाल्टन के द्वारा, जॉन डाल्टन। ठीक है, अब ये थोड़ा सा देख लीजिए डाल्टन्स का एटॉमिक थ्योरी, इस डाल्टन के बारे में देख लीजिए। जॉन डाल्टन, ये इसका ईयर ऑफ बर्थ और ईयर ऑफ डेथ है, and English school teacher and chemist, वो केमिस्ट भी थे, इंग्लिश स्कूल टीचर भी थे। ठीक है, तो propose his atomic theory in matter 1803, 1803 ईस्वी में जो है एटॉमिक थ्योरी को ये दिए। ठीक है, एक बार इसको रीड कर लीजिए आप लोग। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है the atomic value of charge on electron was determined by, मतलब इलेक्ट्रॉन पर आवेश का मान जो होता है वो किसके द्वारा निर्धारित किया गया था? चार्ज जो होता है इलेक्ट्रॉन पे वो किस, कौन डिटरमाइन किया था? Option A J J Thomson, option B R A Millikan, option C Rutherford, option D Chadwick. तो इसका जो राइट आंसर है वो है option B R A Millikan. Okay, इसका राइट आंसर क्या है? R A Millikan. Okay, उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगले क्वेश्चन पे जाने से पहले थोड़ा सा ये देख लीजिए इसका, इसका explanation. The charge on an electron was determined by American physicist Robert Andrew Millikan. R A Millikan जो लिखा है उसका फुल फॉर्म है Robert Andrew Millikan in between the years 1906 and 1914। The charge of electron was determined in an element named Millikan's oil drop experiment. अब देखिए इलेक्ट्रॉनिक, इलेक्ट्रॉन चार्ज जो डिटरमाइन किया गया था उस एक्सपेरिमेंट को ऑयल ड्रॉप एक्सपेरिमेंट भी कहा जाता है। ठीक है, तो ये भी अपने आप में एक क्वेश्चन है। उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है rate of doing work is called, मतलब कार्य करने की दर को क्या बोलते हैं? Option A power, option B energy, option C velocity, option D force. तो इसका जो राइट आंसर है वो है ए। हिंदी में इसको बोलते हैं कार्य करने की दर को शक्ति बोलते हैं। क्या बोलते हैं? शक्ति, और इंग्लिश में पावर। ठीक है, और यहाँ पे थोड़ा सा इसका एक्सप्लेनेशन देख लीजिए जो कि ये भी एग्जाम में आता है।
The rate of doing work is called power, और पावर का जो फार्मूला होता है वर्क अपॉन टाइम होता है, ठीक है। फार्मूला आपसे पूछेगा P equal to W by T, okay. और ये सब जो है, ये वर्क पावर एनर्जी जो है, यह एक स्केलर क्वांटिटी है। ये क्या है? यह स्केलर क्वांटिटी है। स्केलर क्वांटिटी कहने का मतलब हिंदी में अदिश राशि है, ठीक है। सदिश अदिश वेक्टर क्वांटिटी स्केलर क्वांटिटी आप लोग पढ़े होंगे, ठीक है। तो मैं भी आप उसके बाद देखिए last question, the work is defined as, work का क्या फॉर्मूला होता है? F S, F A, M A, M, F M. तो इसका जो राइट आंसर है वो एफ एस है। इसका राइट आंसर जो है ए है, एफ एस। इसका थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन देख लीजिए। एक्सप्लेनेशन देखिए, work is defined as the product of applied force and the displacement through which the force is exerted. W equal to F S, जहां पे डब्ल्यू आपको वर्क है, एफ जो है सो फोर्स है और डी जो है सो डिस्प्लेसमेंट है। तो आज का हमारा ये वीडियो खत्म हुआ। उम्मीद करते हैं कि हमारा क्वेश्चन का सिलेक्शंस और एक्सप्लेनेशन आपको पसंद आया होगा। अगर आप चाहते हैं कि और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो मैं लेकर के आऊँ तो अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि जितने ज़्यादा लोग देखेंगे उतना ही ज़्यादा मुझे वीडियो डालने का मोटिवेशन आएगा और उतना ही ज़्यादा कंटेंट को बेटर करने का इच्छा जगेगा, ठीक है। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद।